आज 2 महीने बाद भी ऐसा लगता है कि मैंने मिलिट्री को नहीं, मिलिट्री ने मुझे चुना है। अंदर ही अंदर कुछ खा रहा है मुझे। मैं आया था धरती माँ पे कुर्बान होने, लेकिन अब जीने की आरज़ू बढ़ गई है। मैं लौटूंगा ये वादा तो नहीं करता, लेकिन तेरा आशीर्वाद रहा तो जो काम करने जा रहा हूँ उसमें सफल ज़रूर हो जाऊँगा। सारी बातें तो नहीं बता सकता, लेकिन माँ तेरा बेटा सब कुछ ठीक कर देगा। मेरी पोस्टिंग अभी 4-5 दिन पहले हुई है और हमें खबर मिली कि एक घर में आतंकवादी छुपे हुए हैं। हेलो जी सर।
हाँ कृष्ण, क्या सिचुएशन है वहाँ की?
सर हम घर के पास पहुंच गए हैं और आतंकवादी घर के अंदर ही हैं।
ठीक है कृष्ण, ये ऑपरेशन मैं तुम्हें ऑपरेट करने के लिए देता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तुम मुझे निराश नहीं करोगे।
जी सर, आपको निराश नहीं करूंगा। जय हिंद सर। तुम दोनों सामने से कवर करना और तुम मेरे साथ चलोगे, हम पीछे से कवर करेंगे। और याद रखना, गोली सिर्फ पैर पे मारनी है क्योंकि हमें उन्हें जिंदा पकड़ना है। कोई शक?
No sir.
चलो।
नीचे बैठ, नीचे बैठ।
जनाब मैं आतंकवादी नहीं हूँ जनाब, ये मेरा घर है, मेरे बीवी बच्चे अंदर ही है जनाब। मैं सच बोल रहा हूँ जनाब, मेरे घर वाले यही है, बीवी बच्चे जनाब। ये मेरे घर वालों की आवाज़ है जनाब, मेरे बीवी बच्चे अंदर ही है जनाब। जनाब
सर, हमने आतंकवादियों को नीचे पकड़ लिया है।
जनाब मैंने बोला था ना जनाब, मैं आतंकवादी नहीं हूँ जनाब, प्लीज जनाब मुझे जाने दो जनाब।
ठीक है, जा नीचे चल।
जनाब, जनाब गोली मत चलाना, मुझे आपको कुछ बताना है। जनाब मैं वो नहीं हूँ जो आप समझ रहे हो।
सर आप ऑर्डर दो, मैं इसको यहीं दफना दूंगा।
जनाब, जनाब बस एक बार मेरी बात तो सुन लीजिए।
बोलो क्या बोलना है?
जनाब, जनाब हम तो आम नागरिक हैं, हमारी गलती सिर्फ ये है कि हम रिफ्यूजी हैं और इसलिए ना तो हमारे कोई डॉक्यूमेंट्स बनते हैं और ना हमारी कोई सुनवाई होती है। टेररिस्ट आते हैं और अपना काम कर जाते हैं और फंसता है कौन जनाब? हम जैसे लोग। जनाब उसके बाद हमें मार दिया जाता है और फाइल बंद कर दी जाती है। जनाब मुझे मत मारिए जनाब, जनाब मुझे मत मारिए।
पर तू तो इस घर में जिंदा है और तूने सारी फैमिली को बंदी बनाया हुआ है।
जनाब सच सच बताता हूँ जनाब, मैं अपनी अम्मी के साथ में मार्केट आया हुआ था। अब्दुल नाम है मेरा, चाहे तो आप पता करा सकते हैं। जनाब मैं यहीं रहता हूँ गुलजहान गली में। जब मैंने देखा कि मार्केट में भगदड़ मची हुई है तो मैं इस घर में आके छुप गया और जैसे ही मुझे लगा कि सब शांत होने वाला है तो मैं बाहर निकलने ही वाला था और किसी ने मेरे सर पर मार दिया। जनाब मैंने अपने बचाव के लिए ये बंदूक उठाकर इन पर तान दी और उन्होंने मुझे घेर लिया। जनाब,
साले तू कुछ भी मनगढ़ंत कहानी बताएगा और हम विश्वास कर लेंगे। अब भी टाइम है, सच बोल दे, वरना तेरे को यहीं ठोक दूंगा।
जनाब मेरी बात का यकीन करो, मैं सच बोल रहा हूँ जनाब।
सर आपने इसको शूट क्यों किया? ये टेररिस्ट नहीं था सर।
कौन क्या है ये मुझे मत बताओ Krishan yadav. ये पकड़े जाने पर ना ऐसे ही करते हैं। इनकी बकवास ना सुनकर इन्हें सीधा शूट करो।
But sir.
Krishan, तुम्हारी पोस्टिंग ना अभी 4-5 दिन पहले हुई है और मैं इस एरिया को ना अच्छी तरह से जानता हूँ। और कौन क्या है ये मुझे मत बताओ। तुम्हारा काम है रिपोर्ट बनाने का, रिपोर्ट बनाओ और फाइल क्लोज करो। This is my order. चलो सभी।
इसकी बातें सुनकर मुझे सच में लगा कि हाँ, यहाँ कुछ ना कुछ जरूर गलत हो रहा है।
वो हादसा मेरे जहन में बस गया और मैं सारा दिन उसी के बारे में सोचता रहा।
हाँ भाई, तू यहाँ बैठा है, मैं तुझे कैंप में ढूंढ रहा हूँ। कैसे मुंह लटका के बैठा है?
यार मैं कल के हादसे के बारे में सोच रहा था।
तू अब तक वो बात दिल पे लेके बैठा है?
यार मान लिया सरकार ने हमें परमिशन दे रखी है गोली चलाने की, पर इसका ये मतलब थोड़ी नहीं है कि हम बिना सच जाने किसी को भी ऐसी गोली मार देंगे।
जब सर कह रहे हैं झूठ थोड़ी ना कह रहे होंगे। चल अब तुम मुंह मत लटका, गरम गरम दूध आ गया होगा, पीने चल रहे हैं। अरे जल्दी आ जाइए, नहीं खाली पेट सोना पड़ेगा।
मैं नहीं जानता उसने सच कहा या झूठ, मगर मेरे दिल से आवाज़ आई कि जब बात उठी है तो इसे ऊपर तक लेकर ज़रूर जाएंगे। मुझे पूरी उम्मीद है जांच कमेटी सच्चाई की जड़ तक ज़रूर जाएगी। मैंने प्रधानमंत्री जी को यहाँ के हालात के बारे में बताने का फैसला कर लिया था और उनके लिए एक चिट्ठी भी लिखी, मगर जी सर।
गुलजान मोहल्ले में एक आतंकवादी को पकड़ा है, तुम जाके कवर करो।
जी sir. Sir sir please shoot मत करो सर, प्लीज एक बार इसकी बात सुन लो।
तुम पागल हो रहे हो कृष्ण, एक आतंकवादी को बचा रहे हो।
सर एक बार इसकी बात तो सुन लो, अगर ये टेररिस्ट हुआ ना तो खुद मैं इसको शूट करूंगा।
मैं तुम्हें लास्ट वार्निंग देता हूँ कृष्ण, पीछे हट जाओ। भूल गए तुमने क्या शपथ ली थी?
ओए गन नीचे करो, गन नीचे करो। ओए तू खड़ा हो, भाग यहाँ से, भाग जा।
फिर बाद में पता चला कि वो सच में टेररिस्ट था। बस इससे एक बड़ी गलती हो गई, इस बेचारे ने इस बार अपने दिल की बात सुन ली।
फिर कृष्ण पागल कैसे हुआ?
गोली इसके सर को छूकर गुजरी थी और ये बेचारा जब से पागल हो गया और मिलिट्री ने इस पर देशद्रोही का केस डाल दिया। अब ये बेचारा जब तक बाहर है तब तक बेचारा सेफ है, और जिस दिन ये ठीक हुआ उस दिन इसे सजा भुगतनी पड़ेगी।
मुझे एक बात समझ में नहीं आई, प्रधानमंत्री जी के पास चिट्ठी पहुंची कैसे? चिट्ठी तो कृष्ण के जेब में थी।
मैं नहीं जानता उसने सही किया या गलत, लेकिन एक फौजी की जिम्मेदारियों को पूरा करना मेरा फर्ज है। पागल तो मैं हूँ, मगर अपने देश के लिए। भले ही मैंने अपना फ़र्ज़ नहीं निभाया, मगर जब तक वो आतंकवादी मेरे हाथ नहीं लगेगा, मैं पागल ही रहूँगा सबकी नज़रों में। है गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अपना सबसे बेस्ट पार्ट जो आपको बेस्ट लगाओ, जो भी लगाओ यार, कमेंट में ज़रूर बताना है। और हाँ, जय हिंद ज़रूर लिखना है। और सबसे इम्पोर्टेंट यार, अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना है, उसके बाद ऑल पे क्लिक करना है। एक बार आप लोगों को फिर से बता देता हूँ क्या करना है। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना है, उसके बाद ऑल पे क्लिक करना है। इससे क्या होगा यार, जितने भी नोटिफिकेशन है, जो भी नई वीडियो आती है वो सबसे पहले आप लोगों के पास जाएंगी। आपको लिंक नहीं मांगना पड़ेगा कि भाई लिंक दे दो। तो समझ गए ना आप क्या करना है। सो कर लेना यार। Thank you guys, love you all.